तो हमने स्टार्ट करा था B pharmacy fifth semester industrial pharmacy में यूनिट नंबर 2, और यूनिट नंबर 2 के लास्ट लेक्चर में हमने tablets को डिटेल स्टडी करा था, जहां पर हमने देखा था tablet का introduction, ideal characteristics of tablet, advantage as well as disadvantage of tablet, classification of tablet and excipient used in the tablet formulation. ये सारा सब कुछ हमने लास्ट लेक्चर में कवर किया था। tablet का introduction, ideal characteristics, advantage, disadvantage, classification और एक्सिपिएंट कौन-कौन से यूज्ड होते हैं tablet Formulation के दौरान, जैसे preservative, colouring agent, flavouring agent, sweetening agent वगैरह वगैरह। अब आज का जो आपका लेक्चर है उसमें हम देखने वाले हैं Formulation of tablet, मतलब किस किस मेथड से tablet बनती है। जैसे Granulation method, Granulation method भी कई तरह की होती है, dry granulation method, wet granulation method, direct compression method. तो कई तरह की मेथड है जिसकी मदद से आप tablet को फॉर्म करोगे। अब tablet बनाने के दौरान कौन-कौन सी प्रॉब्लम आती है वो सारी प्रॉब्लम को डिटेल स्टडी करेंगे। उसके बाद Equipments and tablet tooling के बारे में पढ़ेंगे। तो आज के इस लेक्चर में Formulation of tablet हम देखेंगे कि tablet किस तरह से बनती है, Granulation method क्या होता है, कितने तरह से आप बना सकते हैं, dry granulation method, wet granulation method, crystal वाला भी होता है, डायरेक्ट compression भी होता है, ठीक है। और फॉर्मेशन के दौरान कौन-कौन सी प्रोसेसिंग प्रॉब्लम आती है, tablet जब बनती है तो उस दौरान क्या-क्या दिक्कतें आती है, साथ ही साथ Equipments and tablet tooling हम कवर करेंगे। तो आज के इस लेक्चर में ए सेक्शन कंप्लीट होने वाला है। लेक्चर को ध्यान से सुनना। यहाँ की अगर मैं इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो Granulation method से 5 मार्क्स का question, compression and processing problem से 2 और 5 मार्क्स का क्वेश्चन जो है पुटअप होता है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी Application, Depth of Biology की Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of Biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं Formulation of tablet. देखो, tablet आपको बनानी है और tablet बनाने के लिए आपके पास ग्रेन्यूल होना ज़रूरी है, क्योंकि ग्रेन्यूल से ही tablet बनती है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर पाउडर है और पाउडर को भी अगर मैं कंप्रेस कर दूं, पाउडर का अगर मैं compression करा दूं तो उससे भी tablet बन जाएगी, तो फिर आप ग्रेन्यूल से tablet क्यों बना रहे हो? ग्रेन्यूल को आप tablet में कन्वर्ट क्यों कर रहे हो, जबकि पाउडर को कंप्रेस करने पर भी tablet बन जाती है? तो फिर हम ग्रेन्यूल से ही क्यों बना रहे हैं? देखो, ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है। जब कभी भी आप tablet Formulation करोगे तो आपको एक इक्विपमेंट को यूज करना होगा, ठीक है। उस इक्विपमेंट में इस तरह से होपर लगा होता है। क्या होता है? होपर।
उस होपर से आपको ग्रेन्यूल्स को पास करना होता है। ग्रेन्यूल्स इस तरह से होते हैं और ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होने के कारण ये होपर को इजीली क्रॉस कर लेते हैं और आ जाते हैं मशीन की डाई कैविटी में। ध्यान से सुनते जाओ और समझते जाओ। मैं आपको अभी ये कह रहा हूं कि हम ग्रेन्यूल से ही tablet क्यों बना रहे हैं, हम पाउडर से भी तो tablet बना सकते हैं पाउडर को कंप्रेस करके। तो मेरा जवाब ये है कि ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होती है। क्या अच्छी होती है? फ्लो प्रॉपर्टी। और ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होना जरूरी भी है। क्यों? जब आप ग्रेन्यूल डालोगे तो होपर से वो पास होकर आ जाएंगे डाई कैविटी में। ये डाई कैविटी मशीन का वो पार्ट है जहां पर ये ग्रेन्यूल कन्वर्ट होने वाले हैं tablet में। आगे हम बात करेंगे डाई कैविटी क्या होता है, ग्रेन्यूल कैसे tablet में कन्वर्ट होते हैं। पर अभी मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि आप ग्रेन्यूल को क्यों यूज ले रहे हो, पाउडर को क्यों यूज नहीं ले रहे। तो हम पाउडर को इसलिए यूज नहीं ले रहे क्योंकि पाउडर जो है फ्लो प्रॉपर्टी कम रखता है, और अगर पाउडर फ्लो के नीचे ही नहीं आ पाएगा तो क्या ही उसकी tablet बनेगी। तो पाउडर की फ्लो प्रॉपर्टी कम होती है पर ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होती है। साथ ही साथ ग्रेन्यूल जो है कम हाइग्रोस्कोपिक होता है। देखो मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से सुनना। सबसे पहले मैंने बोला कि ग्रेन्यूल की अगर मैं बात करूं तो इसकी फ्लो प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है एज कंपेयर टू पाउडर, इसकी अच्छी नहीं होती। दूसरा, ग्रेन्यूल में जो है हाइग्रोस्कोपिसिटी नहीं होती, मतलब ग्रेन्यूल जो है मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके खराब नहीं होता। पर आपका जो पाउडर है, सपोज यहाँ पे पाउडर रखा है, तो इस पाउडर में मॉइस्चर आ जाएगा और ये पाउडर जो है खराब हो जाएगा। तो पाउडर में हाइग्रोस्कोपिसिटी होती है पर ग्रेन्यूल में कोई भी हाइग्रोस्कोपिसिटी नहीं होती। ग्रेन्यूल जो है अगर खराब होंगे तो वो बहुत बाद में होंगे as compare to powder. Powder के कंपैरिजन में बता रहा हूं। तो कौन अच्छा है? ग्रेन्यूल। क्यों अच्छा है ग्रेन्यूल? क्योंकि इसकी फ्लो प्रॉपर्टी भी ज्यादा है, इसकी हाइग्रोस्कोपिसिटी भी कम है। साथ ही साथ और भी कई एडवांटेज दे रखे हैं मैंने। देखो, एक तो फ्लो प्रॉपर्टी के बारे में बता रखा है। अब देखो, जैसे मान लीजिए ये पाउडर है, ठीक है, तो ये पाउडर जो है अलग-अलग हो सकते हैं, इनके पार्टिकल अलग-अलग हो सकते हैं, पर जो ग्रेन्यूल होता है उस ग्रेन्यूल के पार्टिकल अलग-अलग नहीं होते, ग्रेन्यूल में सेपरेशन देखने को नहीं मिलता। तो ये बात ध्यान रखना, ग्रेन्यूल में सेपरेशन देखने को नहीं मिलता, इसलिए ग्रेन्यूल बेस्ट है। टू अवॉइड पाउडर सेग्रीगेशन, मतलब सीधी सी बात है कि हमें सेग्रीगेशन को अवॉइड करना है, सेपरेशन को अवॉइड करना है, that's why we have to prefer the granule. और भी कई कारण होते हैं कि ग्रेन्यूल से कोई टॉक्सिक डस्ट रिलीज नहीं होती, पर अगर मैं बात करूं पाउडर की तो वहां से रिलीज होती है, ठीक है। तो कई ऐसी कंडीशंस है जिसकी वजह से हमें प्रीफर करना पड़ता है ग्रेन्यूल को एज कंपेयर टू पाउडर।
ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि ग्रेन्यूल की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होती है, ग्रेन्यूल में हाइग्रोस्कोपिसिटी कम होती है और भी कई फायदे हैं ग्रेन्यूल को यूज़ करने में और ग्रेन्यूल से tablet बनाने में एज कंपेयर टू पाउडर। अब ये जो ग्रेन्यूल का फॉर्मुलेशन होता है, इस ग्रेन्यूल के फॉर्मुलेशन के स्टेप को, ग्रेन्यूल के बनने को हम कहते हैं ग्रेन्युलेशन प्रोसेस। ये जो ग्रेन्यूल्स आपको दिख रहे हैं ना, इनको बनाने की प्रोसेस होती है, उसका नाम है ग्रेन्युलेशन प्रोसेस। तो आइए देखते हैं ग्रेन्युलेशन प्रोसेस किस तरह से होती है, किस तरह से ग्रेन्यूल बनता है। Granulation process may be defined as a process where a small particle adhere together by forming bond between them. आप देख सकते हैं ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल है ना, ये आपस में जुड़ जाते हैं, इनके आपस में बॉन्ड बन जाते हैं और इस तरह से ये क्या बना लेते हैं, ये आपका ग्रेन्यूल बना लेते हैं। तो small particle adhere together by forming bond between them, resulting in the formation of large aggregate called granule, जिसकी वजह से बड़े-बड़े एग्रीगेट्स बन जाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्रेन्यूल कहते हैं। तो इस तरह से ग्रेन्यूल फॉर्मेशन होता है और इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं ग्रेन्युलेशन की प्रोसेस। और आपको ये भी मैंने बता दिया why granule is necessary as compare to powder during tablet formulation. ठीक है, अब चलिए देखते हैं कि किस किस मेथड से आप tablet को फॉर्म कर सकते हो। तो कई तरह की मेथड यहाँ पर दे रखी है, जैसे direct compression method, dry granulation method, wet granulation method और ग्रेन्युलेशन बाय क्रिस्टलाइजेशन। हम देखने वाले हैं डायरेक्ट compression को, Dry granulation को, Wet granulation को। तो ध्यान से सुनते जाओ, समझते जाओ कि आखिर डायरेक्ट compression से कैसे tablet बनती है और कौन सी tablet है जो कि डायरेक्ट compression से बनाई गई है। तो आइए देखते हैं डायरेक्ट compression में क्या होता है। सबसे पहले तो आप ये याद रखिए कि जो डायरेक्ट compression की मेथड होती है वो एक ड्राई प्रोसेस होती है। ड्राई प्रोसेस का मतलब होता है in the absence of moisture, in the absence of granulating liquid. कोई भी लिक्विड यहाँ पर यूज नहीं होता, कोई भी मॉइस्चर का यहाँ पे यूज नहीं होता। डायरेक्ट compression जो है एक तरह से पूरी ड्राई प्रोसेस है, ठीक है। और यहाँ पर जो भी आपका मटेरियल होता है, जो भी आपका रॉ मटेरियल होता है, उससे आप tablet को बना सकते हैं। देखो किस तरह से, सबसे पहले आपके पास ड्रग है, इस ड्रग को आप छोटे-छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट करोगे with the help of grinding process. Grinding process में क्या होता है, बड़े-बड़े ड्रग के पार्टिकल छोटे-छोटे ड्रग के पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाते हैं। अभी यहाँ पर क्या बन चुका है, छोटे-छोटे ड्रग के पार्टिकल बन चुके हैं। अब इन ड्रग के पार्टिकल के साथ आपको मिलाना पड़ता है एक्सिपिएंट, या फिर आप बोल लीजिए एडिटिव, जैसे colouring agent, preservative, sweetening agent, flavouring agent, तरह तरह के एक्सिपिएंट आपको ऐड करने पड़ते हैं ड्रग के साथ, मिक्स करने पड़ते हैं ड्रग्स के साथ। और मिक्स करने के लिए मिक्सिंग करनी है। मिक्सिंग आपने फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग थर्ड सेमेस्टर में पढ़ी है और मिक्सिंग में आपने पढ़ा है वी कॉन ब्लेंडर, और ये है आपका वी कॉन ब्लेंडर, और यहाँ पर आपको करनी है मिक्सिंग। तो इसकी मदद से आप ड्रग को और एक्सिपिएंट को मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, ड्रग और एक्सिपिएंट जो है आपस में मिक्स हो जाएंगे।
उसके बाद tablet को प्रेस करना होता है और फाइनली tablet Formulation हो जाता है। तो यहाँ पर कितना सिंपल स्टेप है देखो डायरेक्ट compression में। सबसे पहले ड्रग है, ड्रग का आपने क्या कराना है, ग्राइंडिंग करानी है, मतलब पार्टिकल साइज को कम कराना है। उसके बाद ड्रग और एक्सिपिएंट को मिलाना है, तो मिलाने के लिए मिक्सिंग की जरूरत है, मिक्सिंग के लिए वीकॉन ब्लेंडर की जरूरत है। यहाँ पर आप मिक्सिंग करोगे, ड्रग को एक्सिपिएंट के साथ मिलाओगे। जैसे ही ड्रग और एक्सिपिएंट आपस में मिक्स हो जाते हैं, अब आपने वहां पर compression करना है और compression करके, कंप्रेस करके आपको tablet का Formulation कर लेना है। That's why it is known as direct compression method. आप यहाँ पे देख सकते हैं सीधा आपके पास ड्रग का बड़ा पार्टिकल था, उसके आपने ग्राइंडिंग करा के छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट किया, एक्सिपिएंट को ऐड किया, tablet को प्रेस किया और फाइनली आपकी tablet आपके पास बन चुकी है। तो डायरेक्ट compression में हमने क्या देखा, डायरेक्ट compression एक ऐसी स्टेप है जहां पर कोई भी लिक्विड और मॉइस्चर का यूज नहीं होता। यहाँ पर रॉ मटेरियल को सीधा आप tablet Formulation में कन्वर्ट कर सकते हैं, tablet का Formulation कर सकते हैं और डायरेक्ट compression एक ड्राई प्रोसेस है। अब देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी tablet है जो कि डायरेक्ट compression से बनी हुई है। तो सबसे पहली tablet का नाम है formulation of ascorbic acid tablet. Ascorbic acid का मतलब होता है विटामिन सी की tablet, ठीक है, जो कि टाइफाइड वगैरह में दी जाती है विटामिन सी की tablet. और दूसरी tablet है आपके पास Formulation of च्यूएबल एंटासिड, जैसे डाइजीन, च्यूएबल एंटासिड होता है डाइजीन। तो इस तरह की tablet जो है आपके डायरेक्ट compression method से बनती है, ठीक है। डायरेक्ट compression क्लियर हुआ। अब ये जो भी मैंने लिखा हुआ है grinding, blending, mixing, tablet press, इन सब के बारे में एक एक लाइन मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। ग्राइंडिंग, ब्लेंडिंग, tablet प्रेस क्या होती है। अब नेक्स्ट है आपका डायरेक्ट compression के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो है आपका Dry granulation method. अब देखो Dry granulation method क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। तो देखो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि जो Dry granulation की प्रोसेस है उसे आप कह सकते हैं डबल compression प्रोसेस, और we can say compression granulation, और we can say pre compression granulation. Dry granulation also known as double compression, compression granulation और प्री compression granulation. इस प्रोसेस में होता क्या है, हमें ये तो पता लग गया कि Dry granulation को हम डबल compression कहते हैं, compression granulation कहते हैं, या फिर आप बोल लीजिए प्री compression granulation कहते हैं। अब यहाँ पर होता क्या है वो देखो, जो भी आपके पास मटेरियल है, जो भी आपके पास रॉ मटेरियल है, स्टार्टिंग मटेरियल है, इनिशियल मटेरियल है, उससे आप बनाओ स्लग। स्लग का मतलब होता है एक तरह से कॉम्पैक्ट मास, इस तरह से कॉम्पैक्ट मास बनाओ। सबसे पहले क्या था आपके पास, आपके पास था रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल से आपने क्या बनाया, स्लग बनाया, एक कॉम्पैक्ट मास बनाया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस कॉम्पैक्ट मास को सीव से पास कराना है। जब आप इसको छन्नी से पास कराओगे, सीव से पास कराओगे, तो यहाँ पर आपको ग्रेन्यूल्स मिल जाएंगे।
तो काफ़ी सीधी स्टेप है। सबसे पहले आपके पास रॉ मटेरियल है, इनिशियल मटेरियल है, स्टार्टिंग मटेरियल है, ठीक है, जो भी आपका tablet Formulation का मटेरियल है उसका आपको स्लग बनाना है। और स्लग में क्या होता है, स्लग एक तरह से कॉम्पैक्ट मास होता है और इस कॉम्पैक्ट मास को आपको सीव से पास कराना है, छन्नी से पास कराना है। जब आप इसे सीव से पास कराएंगे तो आपको ग्रेन्यूल्स मिलेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने किसी भी तरह का वाटर का, मॉइस्चर का, कोई भी अल्कोहल का, मतलब ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो किसी भी लिक्विड का मैंने यूज़ नहीं किया है। तो ऐसी ड्रग आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जो कि पानी से ख़राब हो जाती है। हम देखो यहाँ पर कोई भी पानी यूज़ नहीं कर रहे ना, कोई भी मॉइस्चर यूज़ नहीं कर रहे, कोई भी अल्कोहल यूज़ नहीं कर रहे, कोई भी लिक्विड हम यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे। तो ऐसी ड्रग्स जो पानी से ख़राब हो जाती है, आप उसको यहाँ पर tablet बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पर पानी है ही नहीं, और पानी है ही नहीं तो वो ड्रग खराब होगी ही नहीं, ठीक है। उस ड्रग को हम बोलते हैं मॉइस्चर सेंसिटिव ड्रग। तो ऐसी ड्रग जो कि मॉइस्चर के सेंसिटिव होती है उसको आप बना सकते हो tablet with the help of dry granulation. नाम से पता लग रहा है ड्राई। देखो यहाँ पर साफ साफ मैंने लिखा हुआ है। सबसे पहले आपको क्या करना है, स्लग बनाना है। स्लग का मतलब होता है कॉम्पैक्ट मास बनाना है। उसके बाद आपको स्क्रीनिंग करानी है, छन्नी से पास आउट करना है और ग्रेन्यूल्स बन जाएंगे आपके। उसके बाद मैंने लिखा हुआ है कि मॉइस्चर सेंसिटिव जो ड्रग होती है ना, वो ड्रग यहाँ पर आप tablet Formulation कर सकते हो उन ड्रग से, क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी वाटर हमने यूज नहीं लिया। नाम से पता लग रहा है Dry granulation नाम है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आपको Dry granulation का प्रोसीजर दे रखा है, तो इसको ध्यान से समझना। सबसे पहले आपके पास होती है ड्रग, ठीक है। इस ड्रग का आपको कराना होता है ग्राइंडिंग, मतलब इस ड्रग को छोटे-छोटे पार्टिकल में आपको कन्वर्ट करना होता है। तो जो आपके पास ड्रग थी उसकी आपने करा दी ग्राइंडिंग, उसको आपने छोटे-छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट कर दिया। अब ड्रग के साथ आपको क्या ऐड करना है, ड्रग के साथ हमें एक्सिपिएंट ऐड करना है, या फिर आप बोल लीजिए एडिटिव ऐड करना है। एक्सिपिएंट और एडिटिव जैसे preservative, colouring agent, flavouring agent, sweetening agent. तो हमें ड्रग के साथ ऐड करना है। तो ऐड करना है मतलब मिक्स करना है। मिक्स करने के लिए मिक्सिंग करनी है, मिक्सिंग करने के लिए वीकॉन ब्लेंडर की मदद लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ड्रग था उसको मैंने छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट किया, उसकी ग्राइंडिंग करा दी। जब छोटे पार्टिकल मेरे पास बन गए तो उसकी मैंने मिक्सिंग करा दी with the help of V-Con blender. और क्या मिक्स कराया उसके साथ, एक्सिपिएंट मिक्स कराया। तो अभी हमारे पास बन चुका है ड्रग और एक्सिपिएंट का कॉम्प्लेक्स। अब हमें थर्ड स्टेप में क्या करना है, Dry granulation की जो थर्ड स्टेप होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। थर्ड स्टेप में आपको करना है पाउडर का compression. जो भी आपके पास अभी ड्रग एक्सिपिएंट का कॉम्प्लेक्स है उसका compression करना है। आप बोलते हो कॉम्पैक्शन की प्रोसेस होती है। तो जब आप इस रोलर के बीच में ड्रग एक्सिपिएंट के कॉम्प्लेक्स को डालोगे तो इस तरह से पैलेट फॉर्म हो जाता है। दिस इज पैलेट, इस तरह से पैलेट्स का फॉर्मेशन हो जाता है।
अभी आप यूनिट नंबर थ्री में टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग पढ़ोगे पैलेट्स होता क्या है, ठीक है। तो फिलहाल इतना याद रखो, पैलेट्स फॉर्म हो जाता है। अब ये पैलेट्स फॉर्म हुआ तो ये काफी बड़ा है, तो इसकी वापस मेरे को क्या करनी पड़ती है, क्रशिंग करनी पड़ती है, मतलब इसको ब्रेक करना पड़ता है, इस तरह से ब्रेक करना पड़ता है। देखो मैं रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले मेरे पास ड्रग था, ड्रग को मैंने ग्राइंडिंग करा के छोटे छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट करा दिया। उसके बाद मैंने एक्सिपिएंट उसके साथ ऐड कर दिया, ड्रग के साथ क्या ऐड कर दिया, एक्सिपिएंट। एक्सिपिएंट ऐड करने के लिए, मिक्स करने के लिए मैंने मदद ली वीकॉन ब्लेंडर की। अब ड्रग एक्सिपिएंट के कॉम्प्लेक्स को मैंने थर्ड स्टेप में डाला, जिसका नाम है कॉम्पैक्शन, जहां पर पैलेट्स का फॉर्मेशन हो गया। और ये पैलेट्स का फॉर्मेशन होने के बाद इस पैलेट्स को ब्रेक करना है, क्योंकि ये काफ़ी बड़े होते हैं, तो क्रशिंग करनी है, ब्रेक करना है। ब्रेक करने के बाद अब जब पैलेट्स ब्रेक हुए हैं, इस तरह से पैलेट्स जो है ब्रेक हो जाएंगे, अलग-अलग शेप में ब्रेक हो जाएंगे, तो उसके बाद इसकी स्क्रीनिंग कराने, इसको छन्नी से पास करा देना है, ठीक है, ताकि जो बड़े-बड़े लम्स होंगे ना वो यहीं पे ऊपर ही रह जाएंगे और जो छोटे-छोटे ग्रेन्यूल्स होंगे वो पास आउट हो जाएंगे। समझ में आया? पैलेट्स फॉर्मेशन के बाद उसकी क्या करानी थी, ब्रेकिंग, क्रशिंग। ब्रेक कराने के बाद उसको क्या करना है, सीव से पास करना है, ताकि लम्स तो ऊपर ही रह जाए। सीव के ऊपर आप देख सकते हैं ये लम्स रह गया है, यहाँ पर ये देखो ये लम्स रह चुका है, और उसके बाद जो ग्रेन्यूल है वो नीचे आ चुके हैं। उसके बाद वापस मिक्सिंग मैंने लिखा है। अब आप बोलोगे सर मिक्सिंग तो हमने यहाँ करा दी थी, एक्सिपिएंट तो ऐड कर दिए थे, अब क्या मिक्स कर रहे हो? अब मैं मिक्स कर रहा हूँ लुब्रिकेटिंग एजेंट। लुब्रिकेटिंग एजेंट बहुत ही ज़रूरी होता है। अब क्यों ज़रूरी होता है वो ध्यान से सुनो। देखो ये है आपकी डाई कैविटी। डाई कैविटी क्या होती है? एक ऐसी जगह होती है जहां पर ग्रेन्यूल रहता है, ठीक है। एक होता है आपके पास upper punch, this is upper punch. एक होता है आपके पास lower punch, this is lower punch. और यहाँ पर होता है आपके पास होपर। इस होपर से क्या होता है, ग्रेन्यूल आते हैं और डाई कैविटी में आ जाते हैं, दिस इज होपर. और ग्रेन्यूल्स की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होती है, इसलिए वो होपर से पास होकर डाई कैविटी में आ जाते हैं। एक होता है अपर पंच, एक होता है लोअर पंच। अब tablet बनानी है, ग्रेन्यूल तो आ गए, तो होता क्या है कि अपर पंच जो है नीचे आता है और लोअर पंच ऊपर की तरफ जाता है, तो ये कंप्रेस हो जाते हैं। जो ग्रेन्यूल होते हैं ना वो कंप्रेस हो जाते हैं, और ग्रेन्यूल के compression से ही tablet बनती है। इस तरह से tablet बनती है। अब आप खुद सोचो, अपर पंच इस तरफ आ रहा है, लोअर पंच इस तरफ आ रहा है, और यहाँ पर compression हो रहा है। ये जो ग्रेन्यूल है ना, ये ग्रेन्यूल दबने वाला है, ऊपर से भी दबने वाला है, नीचे से भी दबने वाला है, और tablet का फॉर्मेशन कर लेगा। तो जब ग्रेन्यूल यहाँ पर दबेगा तो हो सकता है कुछ ग्रेन्यूल इस डाई कैविटी में चिपक जाए इस तरह से, हो सकता है ना, क्योंकि ऊपर से भी प्रेशर लग रहा है, नीचे से भी प्रेशर लग रहा है, तो हो सकता है ना, जैसे ये डाई कैविटी है, यहाँ पर ग्रेन्यूल है ये, तो हो सकता है कि ये ग्रेन्यूल जो है यहाँ पर स्टिक हो जाए, चिपक जाए, ठीक है। तो इसको रोकने के लिए, अगर यहाँ चिपक जाएंगे तो फिर tablet सही से नहीं बन पाएगी, तो इसको रोकने के लिए हम डाई कैविटी में पहले ही क्या ऐड कर देते हैं, लुब्रिकेटिंग एजेंट। ये देखो, ये रेड कलर से लुब्रिकेटिंग एजेंट ऐड कर दिया मैंने। अब यहाँ पे ग्रेन्यूल रख लो, अब अपर पंच आएगा, लोअर पंच आएगा, तो tablet बन जाएगी, और ये स्टिक भी नहीं होगी। क्यों स्टिक नहीं होगी? क्योंकि आपने ऐड कर लिया है लुब्रिकेटिंग एजेंट। उसके बाद tablet प्रेस करो और tablet तैयार। तो इस तरह से आपको बनाना है Dry granulation प्रोसीजर से आपकी tablet. काफी इजी है।
ठीक है, सारे डायग्राम बताने और सारी चीज़ें एक्सप्लेन करनी है। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, वैसे सारी बातें लिखी हुई है किस स्टेप में क्या हो रहा है। तो ये हो गया आपका dry granulation process. Direct compression देख लिया, Dry granulation देख लिया। Now next is wet granulation method. अब देखो नाम से पता लग रहा Wet granulation method, और डब्ल्यू ई टी वेट मतलब लिक्विड का यूज हुआ है, मॉइस्चर का यूज हुआ है, वाटर का यूज हुआ है। आई रिपीट, यहाँ पर मॉइस्चर का यूज हुआ है, वाटर का यूज हुआ है, लिक्विड का यूज हुआ है, अल्कोहल का यूज हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं मॉइस्चर है, लिक्विड है, वाटर है, अल्कोहल है, we can say granulating liquid है, Wet granulation है। तो यहाँ पर एक लाइन में साफ साफ आपको बता देता हूँ, this technique differ from other granulation method. ये जो टेक्निक है अदर Granulation methods से काफी अलग है, क्योंकि आपने देखा था जो डायरेक्ट compression था वो भी ड्राई प्रोसेस था, उसके बाद Dry granulation नाम से पता लग रहा है ड्राई प्रोसेस है, अब जाके Wet granulation आया है। तो ये Wet granulation में मॉइस्चर का यूज हुआ है, लिक्विड का यूज हुआ है, ग्रेनुलेटिंग लिक्विड का यूज हुआ है। So that's why we can say कि ये जो टेक्निक है वो काफी अलग है बाकी टेक्निक से, क्योंकि यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट हुई है, यहाँ पर यूज लिया है हमने लिक्विड का। जो हम कॉम्पैक्ट मास बनाते हैं ना, जो भी हम अभी स्लग बना रहे थे, S L U G slug बना रहे थे, कॉम्पैक्ट मास बना रहे थे हमारे इनिशियल मटेरियल से, रॉ मटेरियल से, तो with the help of water हम यहाँ पे बनाएंगे Wet granulation में। अब देखो यहाँ पर मैंने बता रखा है कि कौन कौन सी tablet आप बना सकते हो, जैसे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड च्यूएबल tablets होती है वो आप बना सकते हो with the help of wet granulation method. ये मोस्ट कन्वेंशनल मेथड है, वर्सेटाइल है, मतलब मेथड एक काम अनेक। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया। Wet granulation में वाटर का यूज करके आप स्लग बनाओगे। अब देखते हैं Wet granulation के प्रोसीजर को। सबसे पहले वही आपके पास एक बड़ा सा ड्रग है, इस ड्रग की आपने करा दी ग्राइंडिंग, और ग्राइंडिंग कराने से क्या होगा, जो बड़ा ड्रग का पार्टिकल है वो अब छोटे छोटे ड्रग के पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो पहली स्टेप आप सभी को पता है ग्राइंडिंग कराना, दूसरी स्टेप आप सभी को पता है मिक्सिंग कराना, ड्रग के साथ एक्सिपिएंट को ऐड करना। उसके बाद जो Wet granulation method होता है, यहाँ पर आपको कराना होता है शियर मिक्सर से मिक्स। क्या मिक्स कराओगे, यहाँ पर लिक्विड को मिक्स करना है। आई रिपीट, यहाँ पर हम लिक्विड को ऐड करेंगे तो लिक्विड कौन सा होगा, जैसे अल्कोहल। तो सबसे पहले आपके पास ड्रग थी, बड़ी ड्रग, उसका आपने छोटे छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट कर लिया with the help of grinding step. And second step हो गई, आपको ड्रग को एक्सिपिएंट के साथ मिक्स करना था, आपने कर दिया, मिक्सिंग कर दी ड्रग के एक्सिपिएंट के साथ। सबसे पहले बड़े ड्रग को छोटे ड्रग में कन्वर्ट किया, फिर ड्रग के साथ एक्सिपिएंट को ऐड कर दिया with the help of Wecon blender, with the help of mixing. उसके बाद शियर मिक्सर के द्वारा, शियर मिक्सर के द्वारा आपने लिक्विड को भी ऐड कर दिया, और लिक्विड जैसे ही ऐड होगा यहाँ पर कॉम्पैक्ट मास बन जाएगा, स्लग बन जाएंगे इस तरह से। इस स्लग को आपको पास कराना है, वेट स्क्रीनिंग करानी है, क्योंकि ये अभी वेट है, क्योंकि आपने लिक्विड को ऐड किया है तो ये वेट है, तो इसकी स्क्रीनिंग करानी है, तो इसको बोलेंगे वेट स्क्रीनिंग। वेट स्क्रीनिंग कराने के बाद जो भी आपके पास ग्रेन्यूल आएंगे उसकी आपको करानी है ड्राइंग, सुखाने हैं इनको, क्योंकि सुखाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो मॉइस्चर के चक्कर में बैक्टीरिया लग जाएंगे।
ड्राइंग कराने के बाद में आपको इसकी ड्राई स्क्रीनिंग करानी है, क्योंकि जब आप ड्राइंग कराओगे तो आपके जो ग्रेन्यूल होते हैं वो सारे ड्राई हो जाएंगे, सूख जाएंगे। उसके बाद उसकी जो स्क्रीनिंग होगी उसको जब आप छानोगे तो उसको क्या बोलोगे आप, ड्राई स्क्रीनिंग, ठीक है। उसके बाद लास्ट स्टेप में आपको दे रखा है स्टेप नंबर सेवन में ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग का मतलब वही मिक्सिंग, और मिक्सिंग क्या करना है अभी मैंने आपको बताया, जो Dry granulation मैंने आपको समझाया था तो वहां पर जो मिक्सिंग कर रहे थे आप लुब्रिकेटिंग एजेंट की कर रहे थे, क्यों कर रहे थे, ताकि ये डाई कैविटी में चिपके ना, तो वहां पर भी आपको क्या करना है, लुब्रिकेटिंग एजेंट को ऐड कर देना है। उसके बाद tablet को प्रेस करके tablet तैयार। तो मैं वापस रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपके पास ड्रग का बड़ा मॉलिक्यूल था, आपने ग्राइंडिंग कराई, छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट किया, वीकॉन ब्लेंडर में उसे मिक्स किया। स्टेप थ्री में शेयर मिक्सर है जहां पर आपने ग्रेनुलेटिंग लिक्विड जैसे कि अल्कोहल को ऐड किया, जिसकी वजह से स्लग बना, कॉम्पैक्ट मास बने, फिर उसकी वेट स्क्रीनिंग कराई, फिर उसको ड्राइंग करवाई। ड्राइंग कराने के बाद जो ग्रेन्यूल है वो ड्राई हो चुके हैं, फिर ड्राई स्क्रीनिंग कराई। उसके बाद लास्ट में आपने ब्लेंडिंग कराई, मतलब मिक्सिंग कराई किसकी, लुब्रिकेटिंग एजेंट की, ताकि डाई कैविटी में आपके ग्रेन्यूल्स स्टिक ना हो जाए। फिर tablet को प्रेस करके आपने tablet का Formulation कर लिया। इस तरह से Wet granulation की प्रोसेस होती है, सारी मैंने यहाँ पर लिखी हुई है स्टेप्स को, ठीक है। तो ये तो हुआ Formulation of tablet, जहां पर हमने देखा Granulation किस तरह से होता है, डायरेक्ट Compression किस तरह से होता है, dry granulation method, wet granulation method. अब हमें देखना है कि ऐसी कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है जो कि हमें tablet के Formulation के दौरान आ सकती है। आप सभी को पता है tablet Formulation कैसे होती है। ग्रेन्यूल्स बनते हैं, ग्रेन्यूल्स जो है डाई कैविटी में होते हैं, और उसके बाद एक अपर पंच होता है, एक लोअर पंच होता है, और ये दोनों यहाँ आकर इसको कंप्रेस करते हैं और कंप्रेस करने के बाद इस तरह से tablet फॉर्म हो जाती है, ठीक है। तो ये मशीन्स है जैसे कि single punch machine, multi punch machine, rotatory, dry quota tablet machine. ये देखो आप, मैंने आपको बोला था ना होपर, होपर जिससे ग्रेन्यूल्स को आप पास कराओगे। उसके बाद एक अपर पंच होता है, एक लोअर पंच होता है, एक डाई कैविटी होती है। तो ये है वो मशीन। अब इस मशीन में दिक्कत हो सकती है जिसकी वजह से tablet खराब बने, या फिर हम जो ग्रेन्यूल्स डाल रहे हैं उसमें दिक्कत हो सकती है जिसकी वजह से हमारे tablet खराब बने। तो हमें ये देखना है कि tablet Formulation के दौरान कौन कौन सी दिक्कत आ सकती है, tablet में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है और क्यों आ रही है, और उन्हें हम सही कैसे कर सकते हैं। tablet में क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्यों आ रही है और उन्हें हम सही कैसे कर सकते हैं, वो सब हमें देखना है। टॉपिक का नाम है Compression and processing problem. तो यहाँ पर सभी तरह की मशीन्स के बारे में मैंने आपको बता रखा है कि कौन कौन सी मशीन्स होती है जो कि काम आती है, ये आपको देखने को मिलेगी आपके लैब वगैरह में, ठीक है। अब देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम होती है। तो वन बाय वन देखो। सबसे पहली प्रॉब्लम है कैपिंग की। कैपिंग की प्रॉब्लम ऐसी प्रॉब्लम होती है जहां पर tablet के ऊपर की तरफ से या नीचे की तरफ से थोड़ा या पूरा ही पार्ट रिमूव हो जाता है। आप देख सकते हैं इन डायग्राम में यहाँ पर अपर साइड पे जो है tablet का जो अपर पार्ट है वो रिमूव हो चुका है। तो पार्शियल और कंप्लीटली रिमूव ऑफ टॉप और bottom portion of the tablet, tablet का टॉप पोर्शन या tablet का बॉटम पोर्शन पार्शियली या कंप्लीटली रिमूव हो जाए तो उसको हम कहेंगे capping. What is capping? Tablet का अपर पोर्शन या फिर tablet का लोअर पोर्शन पार्शियली या फिर कंप्लीटली रिमूव हो जाए उसे आप कहेंगे कैपिंग।
अब ये जो कैपिंग की प्रॉब्लम है ये क्यों आ रही है, कैपिंग की प्रॉब्लम क्यों देखने को मिलती है वो देखिए। या तो आपने बहुत ही ज़्यादा फाइन ग्रेन्यूल्स यूज़ कर लिए, या फिर आपके पंचेस और डाई खराब हो चुके हैं, या फिर आपकी जो मशीन थी tablet बनाने की जो मशीन थी वो बहुत ही स्पीड से चल रही थी, high speed of tablet machine, या फिर आपके जो ग्रेन्यूल्स थे वो बहुत ज़्यादा ड्राई थे। तो इन चार कंडीशन की वजह से आपको देखने को मिल सकती है कैपिंग की प्रॉब्लम। जैसे कि आपके ग्रेन्यूल्स काफ़ी ज़्यादा फाइन थे, पंचेस डाइस खराब है, tablet मशीन की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा है, या फिर आपके ग्रेन्यूल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं। ठीक है, तो इन सब वजह से आपको देखने को मिल सकती है कैपिंग की प्रॉब्लम। अब इन सबको सही कैसे करेंगे? देखो सही करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ कितना ईजी है। फाइन ग्रेन्यूल बन रहे हैं तो ज़्यादा फाइन ग्रेन्यूल ना बनाइए। डिफेक्ट है पंचेस और डाई में तो न्यू लगवा लीजिए या फिर उन्हें पॉलिश करवा लीजिए। स्पीड ज़्यादा है तो स्पीड जो है मीडियम रखिए, मॉडरेट रखिए। ग्रेन्यूल्स बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तो थोड़ा सा मॉइस्चर ऐड कर दीजिए। आप देख सकते हैं जो भी मैंने आपको बोला वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ है। पहला मैंने आपको बोला कि फाइन कम रखिए तो reduce the percentage of fine. दूसरा मैंने आपको बोला नया लगा दीजिए या फिर पॉलिश कर दीजिए डाई कैविटी को, पंचेस वगैरह को, तो पॉलिश कर लो या फिर रिप्लेस कर लो। तीसरा है कि स्पीड को मेंटेन कर लो, तो यहाँ पर लिखा है regulate the speed of tablet machine. चौथा है कि अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मॉइस्चर ऐड कर दो। तो जो प्रॉब्लम है उसी को सही कर दो, वो हो गया आपका डिफेक्ट ओवरकम। तो कितना ईजी है। सबसे पहले हमने देखा कैपिंग होती क्या है, पार्शियल और कंप्लीटली रिमूव ऑफ टॉप और bottom portion of the tablet. फिर रीजन देखे कि फाइन ग्रेन्यूल है या पंचेस डाई खराब है या फिर tablet मशीन की स्पीड बहुत ज़्यादा है या फिर ग्रेन्यूल बहुत ज़्यादा ड्राई है। तो इन रीजन की वजह से हो रहा। अब इन रीजन को सही कैसे कर सकते हैं? सही कर दो सबको। अभी बताया मैंने कि अगर बहुत ज़्यादा फाइन है तो उनका फाइननेस कम कर दो, मतलब बड़े बड़े रखो थोड़े। बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मॉइस्चर दे दो, स्पीड बहुत ज़्यादा है मशीन की तो कम कर दो, और पंचेस डाई ख़राब है तो उसे पॉलिश कर दो या रिप्लेस कर दो, हो गया। अब देखो पिकिंग और स्टिकिंग क्या होता है। देखो इतना तो आपको याद हो गया होगा कि यहाँ पर होती है एक डाई कैविटी जहाँ पर होता है ग्रेन्यूल, एक होता है अपर पंच, एक होता है लोअर पंच, एक होता है होपर जिससे ग्रेन्यूल्स अंदर आते हैं। तो ये जो अपर पंच है, this is upper punch, this is lower punch. तो ये जो अपर पंच है, अगर ये यहाँ से कोई मटेरियल ले ले ग्रेन्यूल्स का तो उसे हम कहते हैं पिकिंग, पिक कर लिया। और अगर यहाँ पर स्टिक हो जाए, डाई कैविटी में स्टिक हो जाए, तो उसे हम कहेंगे स्टिकिंग। नाम से पता लग रहा, हमें पता भी है कि अगर ग्रेन्यूल जो है डाई कैविटी में स्टिक हो जाते हैं, ये डाई कैविटी है जहाँ पे ग्रेन्यूल है, अब जब compression होगा, अपर पंच आएगा, लोअर पंच आएगा, तो compression होने की वजह से हो सकता है कि ये ग्रेन्यूल जो है यहाँ पर स्टिक हो जाए, चिपक जाए, तो सही से tablet ना बने। तो इसलिए हम क्या करते हैं, डाई कैविटी में पहले से ही वो ऐड करते हैं ना लुब्रिकेंट्स, इस तरह से लुब्रिकेटिंग एजेंट, तो यहाँ पर ये tablet सही से बन जाएगी और इससे स्टिक भी नहीं होगी, ठीक है। तो ये स्टिकिंग का प्रॉब्लम तो आपको पता है। और पिकिंग का प्रॉब्लम क्या होता है कि अपर पंच जो है थोड़ा बहुत पार्ट ले जाए यहाँ से, means picked the material by upper punch. Picking का मतलब क्या होता है, अपर पंच जो है पिक कर ले कुछ मटेरियल को। तो रीजन क्या है, सीधा सा रीजन है, स्टिकिंग का रीजन यही है ना कि लुब्रिकेंट आपने सही से नहीं लगाया, बहुत कम लगाया हुआ है या फिर लगाया ही नहीं हुआ डाई केविटी में, या फिर आपकी डाई केविटी या पंचेस ही खराब है, या फिर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है। अगर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होगा तो चिपचिपा होगा, चिपचिपा होगा तो यहाँ पे डाई केविटी में चिपक जाएगा। तो मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होने के कारण या फिर पंचेस और डाई खराब होने के कारण या फिर स्मॉल क्वांटिटी ऑफ लुब्रिकेंट को यूज़ करने के कारण आपको पिकिंग और स्टिकिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखो इन सबसे बचने का तरीका क्या है, अगर आपने लुब्रिकेंट कम लगाया तो लुब्रिकेंट का यूज़ ज़्यादा करो, अगर आपके पंचेस और डाई खराब है तो उनको न्यू लगाओ, और अगर आपका मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा है तो उसको ड्राई कर दो। बस यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। इस डिफेक्ट से हम ओवरकम कैसे कर सकते हैं, डाई पंचेस नहीं लगा के, लुब्रिकेंट की क्वांटिटी बढ़ा के और ड्राई ग्रेन्यूल्स का यूज़ करके। ये हो गया पिकिंग और स्टिकिंग, और इससे पहले हमने देखा कैपिंग। नेक्स्ट है आपका मोटलिंग। अब यहाँ पर क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है ना कलर का, वो सही से नहीं हो पाता। आप देख सकते हैं इस डायग्राम में यहाँ पर जो tablets हैं इनमें कलर का डिस्ट्रीब्यूशन सही से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। Unequal distribution of colour on tablet surface. अब ऐसा क्यों हो रहा है कि अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, इसके कारण क्या है कि ये जो कंडीशन है ये क्यों आ रही है अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कलर्स की। तो या तो आपका ग्रेन्यूल जो है वो कलर्स के साथ प्रॉपर मिक्स नहीं हो पाया, ठीक है, या फिर आपने कोई अलग ही कलर यूज कर लिया, या फिर जब आप ग्रेन्यूल्स को ड्राई कर रहे थे, सुखा रहे थे, तो हो सकता है उस दौरान कोई दिक्कत आ गई, टेम्परेचर आपने बहुत ज़्यादा रख दिया, तो उस वजह से भी अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है कलर का। तो टेम्परेचर को लो करके रखना होता है ड्राइंग के टाइम पे, ऐसा नहीं है टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कर दोगे जब आप ग्रेन्यूल्स को ड्राई करोगे, ठीक है। तो कलर प्रॉपर यूज़ करो, कलर प्रॉपर मिक्स करो, वही कलर यूज़ करो जो चाहिए, और ड्राइंग जो है कम टेम्परेचर पे करो। देखो यहाँ पे लिखा है drying the granule at lower temperature, वो करना पड़ेगा आपको, तब जाके आप इससे बच सकते हो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कलर से। Now next is weight variation. Weight variation क्या होता है, जैसे आप tablets लेकर आते हो मार्केट से, हिंदी में बोलते हैं पत्ता, tablet का पत्ता, ठीक है, इस तरह से। तो अगर मैं इन सबको वे करूं, सबको वे करूं, जैसे इसका वेट मैंने निकाला, इसका वेट मैंने निकाला, इसका वेट मैंने निकाला, फिर सबका वेट निकालने के बाद मेरे को एवरेज निकालना होता है, वन टू थ्री फोर जितना भी है उतना लिख के एवरेज निकालना होता है। फिर मेरे को चेक करना होता है कि सब में वेट सेम है। देखो सब में वेट जो है सेम आना चाहिए लगभग लगभग, वेट वेरिएशन होना ही नहीं चाहिए। फिर भी अगर वेट वेरिएशन हो रहा है तो वो क्यों हो रहा है वो देखो। जो मार्केटेड tablet है उनमें वेट वेरिएशन का कारण क्या है कि आपके जो ग्रेन्यूल्स है वो यूनिफॉर्म साइज के नहीं थे। अगर आपके ग्रेन्यूल्स यूनिफॉर्म साइज के नहीं थे तो आपके वेट वेरिएशन आ सकता है, या फिर अगर आपकी मिक्सिंग प्रॉपर नहीं हुई तो वेट वेरिएशन आ सकता है, या फिर no uniform flow of the granule from the hopper, hopper से ग्रेन्यूल्स का फ्लो यूनिफॉर्मली नहीं रहा हो, कुछ तेज हो कुछ धीरे धीरे हो, तो उस वजह से भी आपका वेट वेरिएशन आ सकता है। तो ध्यान रखना, या तो ग्रेन्यूल यूनिफॉर्म साइज के नहीं थे, या फिर लुब्रिकेंट की मिक्सिंग सही से नहीं हुई, या फिर उनकी फ्लो प्रॉपर्टी सही नहीं थी। देखो, एक तो ग्रेन्यूल्स जो हैं यूनिफॉर्म साइज के नहीं हुए थे, या फिर यूनिफॉर्म फ्लो नहीं होता ग्रेन्यूल का होपर से। ग्रेन्यूल ही ग्रेन्यूल की दिक्कत है, या तो ग्रेन्यूल यूनिफॉर्म साइज के नहीं होते, ग्रेन्यूल का फ्लो जो है होपर से सही से नहीं हो पाता और मिक्सिंग नहीं हो पाती लुब्रिकेंट की सही से, या फिर आपने excess amount of fine powder का यूज़ किया है, तो ये सारी ही कंडीशन में वेट वेरिएशन के चांसेस बन जाते हैं। ग्रेन्यूल का यूनिफॉर्म साइज ना होना, ग्रेन्यूल की यूनिफॉर्म फ्लो प्रॉपर्टी ना होना होपर से, प्रॉपर मिक्सिंग लुब्रिकेंट की ना होना और एक्सेस अमाउंट में फाइन पाउडर का यूज़ करना, ये सारे ही कारण होते हैं वेट वेरिएशन के। अब इनको सही कैसे करोगे, आप सभी को पता है कि ग्रेन्यूल जो है यूनिफॉर्म साइज के बनाओ, फ्लो प्रॉपर्टी उनकी सही रखो, प्रॉपर मिक्सिंग करो लुब्रिकेंट्स की और एक्सेसिव में फाइन पाउडर का यूज़ ना करो। नेक्स्ट है आपका डबल इंप्रेशन। देखो इंप्रेशन क्या होता है, जैसे आप tablet Formulation करते हो तो tablets पे आपने इस तरह की लाइंस देखी होगी, या फिर आप यहाँ पर देखिए tablet Formulation के दौरान इस तरह से आप अपना लोगो वहां पर इम्प्रिंट कर देते हैं, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं इंप्रेशन। पर दिक्कत कब आती है, जब डबल इंप्रेशन हो जाता है। हमारे जो अपर पंचेस होते हैं, हमारे जो लोअर पंचेस होते हैं और डाई कैविटी होती है, ये डाई कैविटी है, इसके ऊपर अपर पंच है और इसके नीचे लोअर पंच है। तो लोअर पंच ऊपर की तरफ आता है और अपर पंच नीचे की तरफ आता है और ग्रेन्यूल्स को कंप्रेस करके tablet बनाता है। अभी डबल इंप्रेशन में क्या हो रहा है कि ये जो लोअर पंच है ना, ये थोड़ा सा खराब हो गया और लोअर पंच के खराब होने से ये जो इंप्रेशन एक बार होने वाला था ये डबल हो गया। ये जो इंप्रेशन एक बार ही होना चाहिए था, ये वाला, ये डबल हो गया इस तरह से, वन टू, इस तरह से डबल हो गया। तो उसको हम क्या बोलेंगे, डबल इंप्रेशन। मतलब लोअर पंच में खराबी आने की वजह से डेकोरेशन जो है वो सही से नहीं हो पाई। ये एक तरह की डेकोरेशन ही है, ठीक है, ये सही से नहीं हो पाई। जो लाइनिंग वगैरह है, ये जो लाइनिंग वगैरह है ये सही से नहीं हो पाती, डबल हो जाती है इस तरह से, ठीक है, लोअर पंच की खराबी के कारण। तो आप क्या कर सकते हो, लोअर पंच को सही कर सकते हो। लोअर पंच को या तो रिप्लेस कर दो या फिर उसकी जो एबनॉर्मल एक्टिविटी है, एबनॉर्मल जो मूवमेंट है उसको कंट्रोल कर लो। नेक्स्ट है आपकी चिपिंग। चिपिंग क्या होता है वो देखो, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, चिपिंग में क्या होता है, जो tablet की सरफेस होती है, सतह होती है, वो खराब हो जाती है। Chipping is a defect where the film on the edges of a tablet is chipped और डेंटेड। आप देख सकते हैं जो tablet का एज होता है, कोना जो होता है tablet का, वो खराब हो जाता है। डेंटेड का मतलब होता है सतह पर चोट लगना। आप देख सकते हैं लगी हुई है ना चोट सतह पर, तो ये होती है चिपिंग। कारण क्या होता है चिपिंग होने का, ग्रेन्यूल्स आपके बहुत ज़्यादा ड्राई हो, या फिर आपने बहुत ज़्यादा अमाउंट में बाइंडर का यूज़ कर दिया हो, या फिर आपके जो एजेस है वो काफ़ी पुराने हो चुके हो।
जो पंच है ना आपका, अपर पंच लोअर पंच, उसके जो एजेस है वो काफ़ी पुराने हो चुके हो। तो इन सभी कंडीशन में जब आपने बहुत ज़्यादा ड्राई ग्रेन्यूल यूज़ कर लिया, बहुत ज़्यादा आपने बाइंडर यूज़ कर लिया, या फिर आपके पंचिंग मशीन ही ख़राब है, तो इन सभी कंडीशन में क्या होता है, चिपिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। इसको आप सही कैसे करोगे? पंच को सही कर दो, बाइंडर को लिमिटेड ऐड करो, ड्राई है तो थोड़ा सा मॉइस्चर ऐड कर दो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्रैकिंग। आप देख सकते हैं इस डायग्राम में tablet किस तरह से क्रैक हो रही है, दिख रही है ना आपको? इस तरह से tablet जो है क्रैक हो जाती है। This is cracking. Cracking is a defect where upper and lower central surface of tablet get cracked. आप देख सकते हैं tablet का अपर पार्ट या लोअर पार्ट जो है क्रैक हो जाता है, अलग हो जाता है, इस तरह से क्रैक हो जाता है। आप देखिए यहाँ पर ये क्रैकिंग हो रही है, ये जो है क्रैकिंग हो रही है, ठीक है। रीजन क्या है? बहुत ज्यादा ड्राई ग्रेन्यूल का यूज करना, size of granule are too large, बहुत बड़े साइज जो है आपने ग्रेन्यूल के यूज कर लिए। डीप कॉन्केव शेप्ड पंचेस अगर आप यूज कर रहे हैं, जैसे इस तरह के पंचेस होते हैं ना, कॉन्केव लेंस आपने देखा होगा, ये जो कॉन्केव इस तरह से होते हैं वो डीप कॉन्केव है, बहुत ज्यादा डीप, इस तरह से डीप कॉन्केव, ठीक है। तो डीप कॉन्केव पंचेस अगर आप यूज कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको देखने को मिल सकती है आपकी tablet में क्रैकिंग। और क्रैकिंग क्या होती है? एक ऐसा डिफेक्ट होता है जहां पर upper and lower central surface जो होती है tablet की वो क्रैक हो जाती है, या तो बहुत ज्यादा ड्राई ग्रेन्यूल हो, या फिर बहुत ज्यादा साइज हो ग्रेन्यूल का, या फिर डीप कॉन्केव शेप के आप पंचेस यूज कर रहे हो, तो इन तीनों कंडीशन में ही क्रैकिंग होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो ये थे आपके सारे डिफेक्ट जहां पर हमने देखा क्रैकिंग, क्रैकिंग से पहले देखा double impression, chipping, unequal distribution of colours, weight variation, capping, sticking and picking. ये सारे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स है tablet में। अब उसके बाद यहाँ पर आपको दे रखा है tooling used in tablet compression machine. तो तरह तरह के tooling टाइप दे रखे हैं, जैसे type D, type B, B B और डी बी। देखो इस तरह से याद कर लो। सबसे पहले tooling टाइप हो गया डी, फिर हो गया आपका बी, और जो तीसरा है उससे तो आज तक कोई नहीं जीत पाया, जिसका नाम है tooling टाइप बी बी, और उसके बाद आ जाएगा डी और बी मिलाकर डी बी। फिर इनके आपको डायमीटर्स वगैरह दे रखे हैं, ये आपको देख लेना है। फिर आपको वर्किंग प्रिंसिपल दे रखा है किस तरह से हॉपर से मटेरियल जाता है। ये रहा पूरा डायग्राम। ये देखो, ये टॉप पंच है, ये बॉटम पंच है, यहाँ पर पाउडर रखा हुआ है, tablet प्रेस हुई, ठीक है। फिर ये हटेगा और यहाँ से आप tablet को रिमूव कर सकते हो। ये डायग्राम आपको एज इट इज बना देना है। थ्योरी आपके सामने लिखी हुई है, एक बार इसको ध्यान से अच्छे से पढ़ना और समझना। वैसे मैंने जो आपको बोला है आप सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हो, upper punch, lower punch, die cavity, lubricating agent वगैरह वगैरह, हॉपर वगैरह वगैरह। तो ये था आज का आपका लेक्चर। मैं आपको एक बार सिलेबस दिखा देता हूँ और क्रॉस चेक करवा देता हूँ कि मैंने आपको कवर करवा दिया है। सबसे पहले हमने देखा Formulation of tablets, जहां पर हमने देखा था dry granulation, wet granulation, direct compression method, फिर compression and processing problems जिसमें चिपिंग देखा है, स्टिकिंग देखा है और हमने क्रैकिंग देखा है वगैरह वगैरह। फिर Equipment and tablet tooling, जहां पर हमने अभी डायग्राम देखा छोटा सा।
ठीक है, और D tooling B, B B, D B, ये वाले tooling देखे हमने। तो ये था आज का आपका लेक्चर। आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of biology Application में मिल जाएंगे और Depth of biology Application कहाँ मिलेगी, आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। TELEGRAM से जुड़ जाना, TELEGRAM पे रोज एमसीक्यू अपलोड होते हैं, INSTAGRAM पे भी एमसीक्यू अपलोड होते हैं और ये आपकी जीपेट की प्रिपरेशन को बूस्ट अप करेंगे, आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट अप करेंगे। तो TELEGRAM, INSTAGRAM पे अपडेट भी आती है, एमसीक्यू भी आते हैं, उनसे ज़रूर जुड़ जाना और Application डाउनलोड कर देना फॉर फर्दर क्वेरी। वहाँ पर चैट सेक्शन भी है, सब कुछ मिलेगा Application में। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.